पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माँ सरस्वती के अवतरण के उपलक्ष्य में बसंत पंचमी मनाई जाती है। पुराणों में बताया गया है कि जगत रचयिता Brahma जी एक बार भ्रमण पर निकले तो उन्हें सारा ब्रह्मांड मूक नजर आया। चारों ओर अजीब सी खामोशी थी। यह देखकर उन्हें सृष्टि की रचना में कुछ कमी सी महसूस हुई। भ्रमण करते हुए Brahma जी एक जगह ठहरे और अपने कमंडल से थोड़ा सा जल लेकर छिड़का तो एक महान ज्योतिपुंज में से एक देवी प्रकट हुई। वीणा लिए यह देवी थी माँ सरस्वती। चेहरे पर अद्भुत तेज लिए माँ सरस्वती ने Brahma जी को प्रणाम किया। इस प्रकार वह Brahma जी की पुत्री कहलाईं। उनके प्राकट्य के उत्सव के तौर पर बसंत पंचमी का उत्सव मनाया जाता है। माँ सरस्वती के प्रकट होने पर Brahma जी ने उनसे कहा कि इस सृष्टि में सभी जीव मूक हैं, ये केवल चल रहे हैं, इनमें आपसी संवाद करने की सामर्थ्य नहीं है। इस पर देवी सरस्वती ने उनसे पूछा, प्रभु मेरे लिए क्या आज्ञा है? Brahma जी ने कहा, देवी आपको अपनी वीणा के सुरों से इस संसार को ध्वनि प्रदान करनी है ताकि ये सभी आपस में संवाद कर सकें, एक दूसरे के दुख तकलीफ को समझ सकें, स्नेह दे सकें। उनकी आज्ञा का पालन करके माँ सरस्वती के समस्त जीवों को आवाज प्रदान की। समस्त संसार को ध्वनि प्रदान करने वाली माँ सरस्वती की पूजा देवता और असुर दोनों ही करते हैं। इस दिन लोग अपने अपने घरों में माता की प्रतिमा स्थापित करते हैं। कई स्कूल, कॉलेजों, समितियों और संस्थाओं में कभी सरस्वती पूजन का आयोजन होता है।